दोस्तों कलर्स टीवी पर टेली कास्ट होने वाले शो बिग बॉस सीजन 14 का सभी को बिस सब्री से इंतजार है तो वहीं अब जल्दी ये शो टीवी पर भी टेली कास्ट होने जा रहा है और फैंस भी बिस सब्री से इस बात का इंतजार कर रहे हैं कि इस बार बिग बॉस इस बार बिग बॉस सीजन 14 बाकी सभी टेलीकास्ट हुए सीजन से बिलकुल ही अलग होने वाला है खबरे हैं कि इस बार कंटेस्टेंट घर के अंदर स्मार्टफोन ले जाने की उन्हें परमीशन होगी ताकि वो अपने घरबालों से बात कर सके इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है टीवी की होटस्ट नागिन निया शर्मा का वर खत्रों के खिलाडी मेड इन इंडिया का खिताब जीतने के बाद ऐसी खबरे आने लगी कि अब टीवी की ये खुपसूरत अदाकारा जल्दी ही बिग बॉज सीजन 14 में नज़र आने वाली है जिया दोस्तों टीवी इंडिस्ट्री की हाइस्ट पेड आक्ट्रेस निया शर्मा बिग बॉज सीजन 14 की कॉंसेप्ट को लेकर भी काफी खुश हैं साथ ही उन्होंने ये बताया भी था कि वो कॉंट्रोवर्शियल रियाल्टी शो का हिस्सा भी बनना चाहती हैं जिसके बाद से ही ये खबरे आने लगी है कि अब आक्ट्रेस निया शर्मा भी जल्दी ही बिग बॉज सीजन 14 में भी नज़र आएंगी इस लिस्ट में दूसरे नमबर पर बात करते हैं आक्ट्रेस जैस्मीन भसीन की हाल ही में नागिन सीजन 4 में नज़राई आएं आक्ट्रेस जैस्मीन भसीन भी बिग बॉज सीजन 14 का हिस्सा बनने वाली हैं जहाँ दोस्टो पिछले सीजन यानिकी बिग बॉज सीजन 13 के वक भी ये खबरी आएं थी कि अक्ट्रस की वाइल्ड कार्ड एंट्री हो सकती है लेकिन ऐसा नहीं हो सका ठाथ तो वहीं अब खबरे हैं कि आक्ट्रेस जल्दे ही बिग बॉस सीजन 14 का हिस्सा बन सकती हैं इस लिस्ट में नमबर 3 पर बात करते हैं आक्ट्रेस आकांशा पुरी की दोस्तों सीजन 13 में नजराई कंतेस्ट इन पारस च्छाबडा की गर्लफरेंट आकांशा ने सीजन 13 से भी खूब ज्यादा सुर्खियां बटोरी हैं जिसके बाद आक्ट्रेस ने एक इंट्रव्यू में कहा था कि वो बिग बॉस के घर में जाकर ही पारस की सारी सच्छाई सब को बताएगी वेलब आक्ट्रेस को ये मौका मिल चुका है जिहां अब ये देखना काफे दिल्चस्प होगा कि आक्ट्रेस सीजन 14 में अपनी एंट्रू के बाद क्या क्या कॉंट्रूवर्सीज क्रियेट करती हैं इस लिस्ट में नमब चॉर पर नाम आता है बॉलिवूड आक्ट्रेस नेहा शर्मा का दोस्तों बॉलिवूड इंडोस्ट्री में फिल्म क्रुक से डेब्यू करने वाली आक्ट्रेस नेहा शर्मा भी इस बार बिग बॉज सीजन 14 का हिस्सा बन सकती है वल आपको बता दें कि हाल ही में आक्ट्रेस बिग बॉज सीजन 13 के विनर रहे सिधार शुकला के साथ म्यूजिक एलबम दिल को करार आया में नजर आई थी जिसके बाद से ही ये खबरे आने लगी कि आक्ट्रेस को बिग बॉज सीजन 14 के लिए भी अप्रोच किया गया है इस लिस्ट में नमबर पाच पर नाम आता है नैना सिंख का दोस्तों स्प्लिट्स विला सीजन 10 के विनर नैना सिंख भी इस बाच शो का हसा बनने वाली है वेल आक्ट्रेस ने जी टीवी के मोस्ट पॉपुलर शो कुमकुम भागे में स्रिती जा और शबीर आहलुवालिया की बेटी का किरदार निभाया था लेकिन हाल ही में उन्होंने शो से अलविदा कह दिया है जिसके बाद से ही ये खबरे आने लगी कि अब आक्ट्रेस रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 14 में नजराएंगी वेले शो का हसा बनने के लिए आक्ट्रेस भी काफी ज्यादा खुश है उनका कहना है कि वो स्प्लिट फिला सीजन 10 की विनर रह चुकी है और अब उन्हें बिग बॉस की ट्रॉफी भी चाहिए वेले ये देखकर कहना गलत नहीं होगा कि आक्ट्रेस बिग बॉस के विनर रह चुके प्रिंस नारूला के नक्ष कदम पर चल रही है इस लिस्ट में नमबर 6 पर नाम आता है आक्ट्रेस पवित्रा पुनिया का नागन सीजन 3 में नजर आई आक्ट्रेस पवित्रा पुनिया भी शो का हसा बनने चाह रही है वेल आपको बता दे कि आक्ट्रेस IPS आफिसर बनना चुहती थी लेकिन उन्होंने ग्राजुएशन के बाद साल 2009 में स्प्लिट्स विला में पाजिसिपेट किया और इसके बाद साल 2010 में उन्होंने अपने अक्ट्रेस करियर के शुडवात भी की वेल आक्ट्रेस काई सारे सुपर शोज में नजर आ चुकी है और अब खबरे हैं कि आक्ट्रेस बिग बॉस सीजन 14 में भी नजर आने वाली है इस लिस्ट में आखरे नंबर पर नाम आता है आक्ट्रेस सारा गुरपाल का वेल दोस्तो बिग बॉस सीजन 13 में पंजाब इस सिंगर और आक्ट्रेस शेहनास गिल और हिमानशी खुराना के बाद अब बिग बॉस सीजन 14 में पंजाब इस सारा गुरपाल भी नजर आने वाली है खबरे हैं कि पिछली बार भी उन्हें बिग बॉस के लिए अप्रोच किया गया था लेकिन अपने बिजेश शेडियूर के चलते वो शो का हिस्सा नहीं बन पाई लेकिन अब खबरे ज़रूर आने लगी हैं कि आक्ट्रेस ने शो का हिस्सा बनने के लिए हाग कर दी है परसीज क्रियेट करेंगी ये देखना काफी ज़्यादा दल्चस्प होने वाला है वला आप इन सभी में से किस अक्ट्रेस के एंट्री को लेकर सबसे ज़्याद एक्साइट हैं हम उनका नाम कॉमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो से लाइक कीजे और शेयर कीजे साथी बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी ऐसी अपकमिंग डीटेल्स जानने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकल न भूले